दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको python का एक प्रोजेक्ट बना करके दिखाऊंगा जिसके अंदर हम किसी भी इमेज को पेंसिल sketch में कन्वर्ट करेंगे। जी हाँ दोस्तों, हम किसी भी इमेज को यहाँ पे पेंसिल इमेज में कन्वर्ट करने वाले हैं। यहाँ पे मैंने रेडी किया आप लोगों के लिए कुछ सैंपल्स और कुछ डिटेल्स भी हैं, ये कैसे ये पूरा प्रोसेस जो है वो इंप्लीमेंट होगा। अब इसकी फिनिशिंग के लिए और अच्छे इंप्लीमेंट के लिए आप इसकी वैल्यूज को कम ज़्यादा कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो, ये आपके केस में बहुत ज़्यादा अच्छा दिखने वाला है। तो यहाँ पे मेरे पास है एक python की फाइल और यहाँ पे मेरे पास एक इमेज, ये मेरे पास एक डक है। अगर आप इसको नोटिस करो तो बाद में मैंने इसको पेंसिल sketch में कन्वर्ट किया है विद द हेल्प ऑफ मेरा python का एक छोटा सा प्रोग्राम, चार पांच लाइनों का कोड है सिर्फ। यहाँ पे मेरे पास एक दूसरा इमेज और उसको मैंने कन्वर्ट किया है यहाँ पे। सो इसकी जो डिटेल्स हैं आप वैल्यूज को कम ज्यादा करके भी चेंज कर सकते हो, बट स्टिल ये पेंसिल के हिसाब से रियलिस्टिक लग रहा है। यहाँ पे मेरी खुद की फोटोग्राफ और अगर मैं आपको चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो पेंसिल का एक स्केल sketch आपको दिखेगा। कॉन्ट्रास्ट थोड़ी ज्यादा है इसलिए आपको ये ब्राइट लग रहा होगा। आप चाहें तो वो मैंने कहा आपको फिनिशिंग आप इसकी कम ज्यादा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। सो, इस वीडियो के अंदर हम बहुत डिटेल में देखने वाले हैं कि python को यूज करके कैसे हम किसी भी इमेज को पेंसिल sketch में कन्वर्ट करें। अब यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए कुछ डिटेल्स रखा हुआ है, अगर मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूं तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस कैसे होगा वो हम देखते हैं। यहाँ पे अगर आप नोटिस करो तो सबसे पहले हम देने वाले हैं इसको एक input. We need an image as an input. यहाँ पे आपको एक इनपुट प्रोवाइड करना होगा जो कि मेरी एक इमेज फाइल रहने वाली है। नेक्स्ट स्टेप में हम इसको ग्रे स्केल में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि in short black and white करने वाले हैं, ग्रे कलर का। ये मेरी ओरिजिनल इमेज थी, उसके बाद मैं क्या करने वाला हूं, इसे ग्रे में कन्वर्ट करने वाला हूं और इस ग्रे वाली इमेज को मैं क्या करने वाला हूं, बाद में ग्रे स्केल में कन्वर्ट करने वाला हूं, जो कि आपका इन्वर्ट भी होता है। ठीक है, ये जो आपके पुराने जमाने में कैमरे वगैरह होते थे ना, जिसमें एक रील पड़ती थी नेगेटिव जिसे हम कहते थे, कुछ इस टाइप का। और फिर इन पिछले हमारे जो इमेजेस हैं उन दोनों के कॉम्बिनेशन से, किन दोनों के, ये जो हमारा ग्रे है और ये जो इन्वर्ट हमने किया, इसके कॉम्बिनेशन से हम इसमें ब्लर ऐड करेंगे, ठीक है, धुंधलापन। और फिर इन तीनों के कॉम्बिनेशन से हम इसको sketch में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो ये आपके चार स्टेप्स इन्वॉल्व रहेंगे। पहले स्टेज पे आप आउटपुट दोगे, दूसरे स्टेज पे आप उसका ग्रे स्केल बनाओगे, उसके बाद आप इन दोनों को मिक्स करके इन्वर्ट करोगे, जनरली इस ग्रे को ही आप इन्वर्ट करोगे, फिर इन दोनों को मिक्स करके जिसमें चेहरा भी साफ आए और ये इन्वर्टेड सा भी एक लुक आए, इसको मिक्स करके आप रियलिस्टिक सा एक ब्लर ऐड करोगे। फिर इन तीनों के मिक्सचर से आप, जिसमें ग्रे भी होगा आपका, इन्वर्ट भी होगा और ब्लर रहेगा, और रियलिस्टिक सा दिखाओगे और आपके सामने एक pencil sketch बन करके तैयार हो जाएगी with the help of Python, बहुत ईजी वे में। ऑलरेडी मैंने आपको बताया था आप कैसे किसी की आईपी एड्रेस की एग्जैक्ट लोकेशन ट्रेस कर सकते हो, सेल फोन ट्रैक कर सकते हो, और व्हाट्सएप आपको छोड़ देना चाहिए, इसकी पॉलिसी के बारे में मैंने आपको बहुत डिटेल इन्फॉर्मेशन दी हुई है। और एक चीज़ आपको और कह दूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चैनल के Telegram का लिंक मेंशन है, मेक श्योर आप जरूर ज्वाइन करें वहां पे भी। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और कहीं भी आपको डाउट आता है तो आप जाकर पे प्लेलिस्ट सेक्शन से या डिस्क्रिप्शन से python को सीख सकते हो। डिटेल्ड वीडियो आपको 100 से भी ज्यादा मिल जाएंगे। इवन मैंने व्हाट्सएप की तरह चैटिंग एप्लीकेशन, गूगल की तरह सर्च इंजन बनाना, बहुत सारी चीजें हैं, वेब डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के ट्यूटोरियल आपको मिल जाएंगे। मेक श्योर आप एक बार जाके उनको चेक करें। तो सबसे पहला काम जो हमें करना है वो ये है कि यहाँ पे मैं एक क्रिएट कर रहा हूँ फोल्डर और मेरी इमेजेस को मैं फोल्डर के अंदर रख रहा हूँ। रीजन इज बिना फोल्डर के भी ये काम हो जाएगा, बट फिर मुझे अपने इमेज का एक प्रॉपर पाथ स्पेसिफाई करना पड़ेगा जो कि मैं नहीं चाहता। तो मैं आ रहा हूँ अपने सी ड्राइव के अंदर, आप कहीं भी क्रिएट कर लेना। राइट क्लिक कर रहा हूँ मैं यहाँ पे और एक फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। sketch नाम से मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया और उसके अंदर आ गया। ऑलराइट, सो मैं यहाँ पे आ गया वीएस कोड के अंदर, फाइल पे क्लिक किया एंड ओपन फोल्डर कर लिया मैंने, ठीक है। यहां से हम अपने फोल्डर को ओपन करने वाले हैं। तो जो मेरा sketch नाम से फोल्डर मैंने क्रिएट किया है मैं उसको सिंपली ओपन करूंगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ फाइल्स दिखाई देंगे और आपका फोल्डर यहाँ पे स्पेसिफाई हो जाएगा। ये टाइम ले सकता है depending upon your computer performance, ठीक है। सो वेट करते हैं इसके ओपन होने का। ऑलराइट, सो ये ओपन हो चुका है और मैं वेलकम वाले पेज को कट कर रहा हूँ। आपके केस में ये ऐसा होगा, थोड़ा सा साइड कर लेना या फिर ये यहाँ से हाइडेड होता है। अब यहाँ पे आपको जाना है और न्यू फाइल पे क्रिएट करना है। उससे पहले मैं आपको फोल्डर चेक करा दूं, हमारा एम्प्टी है। यहाँ पे आकर के आप न्यू फाइल पे क्लिक करोगे और मैं इसको नाम दे रहा हूँ कन्वर्ट डॉट पी वाई। आप जो मर्जी नाम दे, बस पी वाई लगाना ना भूले। python की एक फाइल यहाँ पे आपके सामने बन करके रेडी हो जाएगी। अब इस पूरे प्रोसेस के लिए मैं यूज करने वाला हूँ cv2 python का पैकेज, ठीक है। cv2 पैकेज यूज करने वाला हूं मैं python का, तो हमें पहले उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब इस पैकेज को पहले समझते हैं ये क्या है। cv2 पैकेज या opencv Python is a Python library. ये एक लाइब्रेरी है python की जिसको हम इमेज प्रोसेसिंग के लिए यूज करते हैं। OpenCV is a cross platform library, ये क्रॉस प्लेटफॉर्म लाइब्रेरी है which we can use to develop real time computer vision. Real time computer vision, image processing, कुछ दिखने वाली चीजों पर अगर आपको काम करना है, एप्लीकेशंस पे काम करना है, तो आप इसको यूज कर सकते हो। It mainly focus on image processing, video capture and analysis, including features like face detection and object detection. Face detection system पे काम करना हो, ऑब्जेक्ट डिटेक्ट करना हो, बहुत हेल्पफुल रहता है ये। तो हमें भी तो वही करना है यहाँ पे, हमें हमारे केस के अंदर ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट करना है, उसी के हेल्प से ये बना पा रहा है, तो डेट्स वाई मैं इसको यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हमें उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉलेशन के लिए आपको क्या करना है, ऊपर जाओगे आप टर्मिनल पे और न्यू टर्मिनल पे आपको क्लिक कर देना है। मेक श्योर आप अपने फोल्डर के अंदर रहे और यहाँ पे आप करके आपको cv2 इंस्टॉल करना है।
अब cv2 बहुत सारे लोगों को डायरेक्ट इंस्टॉल नहीं हो पाएगा, सो मेक श्योर आप जो मैं इंस्टॉल करके दिखा रहा हूं आप वही करें। cv2 आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। और इस पूरे प्रोग्राम के दौरान हो सकता है आपको NumPy का एक एरर देखने को मिले, तो आप NumPy की मेरी वीडियो चेक कर सकते हो। पहले आप उसको इंस्टॉल करें, उसके बाद इस कोड को रन करें, ठीक है। सो वो आप चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा। तो मैंने यहाँ पे यूज किया pip install open cv minus python और एंटर प्रेस करना है। ये आपकी अप्रोक्सीमेटली 26 MB, 26 MB की फाइल है। टाइम लेगा depending upon your internet connection. आपको यहाँ परसेंटेज देखने को मिलेंगे और ये देख सकते हो आप 25.9 है, ठीक है। तो मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया और आपके केस में ये टाइम खाने वाला है, ठीक है। Successfully installed open python CV, ये हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब हम अपना कोड कर सकते हैं और उससे पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। मैंने इसको क्लियर किया और मेरे टर्मिनल को कट कर रहा हूँ। चार पांच लाइनों का कोड और हमारा जो इमेज है वो कन्वर्ट हो जाएगा। सो यहाँ पे मैं आता हूँ और यहाँ पे आने के बाद मैं इसको कहता हूँ इंपोर्ट। मैंने कहा इंपोर्ट जो अभी अभी इंस्टॉल किया है उसको हम cv2 कहते हैं, ठीक है। भले हमने इंस्टॉल में वहाँ पे कुछ और लिखा हुआ है बट यहाँ पे आप cv2 लिखने वाले हो। और इसके बाद मैं यहाँ पे एंटर प्रेस कर रहा हूँ। इसके बाद हमें नेक्स्ट लाइन लिखना है। यहाँ पे एक वेरिएबल बना रहा हूँ, आप जो मर्जी नाम से रखें उसको फर्क नहीं पड़ता। मैं यहाँ पे कहता हूँ मेरी इमेज यहाँ पे रहने वाली है। अब इमेज के लिए यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ C V two dot I M R E A D, image read, कि भाई इमेज को रीड करो, ठीक है। तो मैं इसको वो स्पेसिफाई कर रहा हूं कि इमेज को रीड कर। इमेज के रीडिंग के काम आता है ये। और इसके अंदर आपका रहता है इमेज का नेम, कि आपकी जो फोटोग्राफ है उसका नाम क्या है, पाथ क्या है। अगर आपका फोटो कहीं और रखा हुआ है तो आप क्या कर सकते हो, सिंपली जाएं आप उस फोटोग्राफ में, राइट क्लिक करें, उसकी प्रॉपर्टीज पे जाए आप। प्रॉपर्टीज पे जाने के बाद आपको एग्जैक्ट पाथ मिल जाएगा और उसके बाद आप स्लैश लगा के ये आपका उसका पाथ बनेगा, सी स्लैश पेंसिल का फोल्डर, और एक और स्लैश लगा के आप वन आपके फोटो का नाम है, डॉट पी एन जी आपको लिखना पड़ेगा उसके साथ, ठीक है। मैं इतना कुछ नहीं कर रहा, मैं यहाँ से अपनी इन तीनों इमेजेस को कॉपी कर रहा हूँ और मेरे फोल्डर के अंदर आकर के मैं सिंपली पेस्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है। मैं नहीं चाहता मैं पाथ वगैरह स्पेसिफाई करने बैठूँ इसके। सो मैं पहले वाले को कन्वर्ट करूंगा तो यहाँ पे उसके लिए मुझे लिखना पड़ेगा मेरी इमेज क्या है, वन डॉट जे पी जी उसकी टाइप है, प्रॉपर्टीज में देख लेना जे पी जी है या पी एन जी है। डबल कोट के अंदर आपको ये स्पेसिफाई करना पड़ेगा। नीचे आता हूं मैं और सबसे पहले हमें ऐड करना पड़ेगा ग्रे फिल्टर, जो कि मैंने आपको बताया ना पहले हमें इसको ग्रे में कन्वर्ट करना पड़ता है। सो, उस चीज के लिए यहाँ पे एक वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी, जी आर ई वाई माइनस या underscore hyphen F I L T E R filter hyphen. यहाँ पे ये वेरिएबल का नाम है, आप जो मर्जी रखें फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद आपको देना पड़ेगा सी वी टू, तो यहाँ पे आप लिखोगे C V two और cv2 के बाद आपका रहेगा डॉट कि भैया इसके अंदर कुछ चीजें यूज करनी है। क्या यूज करना है? सीवीटी। अब ये सीवीटी क्या चीज है? कन्वर्ट कर। क्या कन्वर्ट कर? कलर को कन्वर्ट कर। सीवीटी कलर, कलर को कन्वर्ट कर। मैं यहां से इसको साइड कर रहा हूं ताकि और जूम कर सके हम। तो मैंने स्पेसिफाई किया cv2 कलर। अब कलर में क्या चीजें होने वाली है, इसको कुछ आर्ग्यूमेंट्स चाहिए होगा, किसका कलर चेंज करना है। तो ये हमने इमेज का कलर चेंज करना है। इमेज कहाँ स्टोर्ड है? आईएमजी नाम के वेरिएबल में, इमेज नाम के वेरिएबल में। तो यहाँ पे आपको वही एग्जैक्ट स्पेलिंग लिखनी पड़ेगी जिस नाम से आपने ऊपर क्रिएट किया हुआ है आपका वेरिएबल, ठीक है। और इसके बाद आप यहाँ पे आ जाओगे और यहाँ पे आने के बाद आपको देना पड़ेगा cv2 एंड इसके बाद आपका रहेगा dot C O L O R, colour capital में ही रहेगा, इस बात को आप ध्यान दें। और इसके बाद आपका रहेगा underscore B G R two, ये ध्यान से देना spelling, B G R two G R A Y, grey की स्पेलिंग यही लिखनी है आपको इस जगह पे। अब ये बी जी आर का क्या मीनिंग है? ब्लू ग्रीन रेड। आपने आर जी बी सुना होगा, रेड ग्रीन ब्लू, ये ब्लू ग्रीन रेड है। उसको कन्वर्ट कर ग्रे में, ये ग्रे, ग्रे की स्पेलिंग यही रहेगी। ये इस, इस वाले का एक मॉड्यूल है, ठीक है, इस पैकेज के अंदर का एक मॉड्यूल है, तो आप उसको अपनी मर्जी से ना लिखे। ये लिखने के बाद आपको क्या करना है, इतना करने के बाद मैं एक काम करता हूं, सबसे पहले तो आपको मैं प्रिंट करके दिखाता हूं इसको कि ये कैसे वर्क करेगा। तो यहां पे मैं आ गया और यहां पे मैंने कहा सी वी, या एक काम करते हैं पहले इस पूरे प्रोजेक्ट को हम बना लेते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप मैं यहां पे क्या कहता हूं, ग्रे फिल्टर हमारा हो गया। अब मैं कहता हूं भाई इसको इन्वर्ट भी करना है, तो इन्वर्ट क्या होगा, कैसे होगा, तो मैंने कहा सी वी टू इन्वर्ट कैसे होगा, डॉट बिट वाइज, इसके अंदर की ये चीजें हैं, मॉड्यूल्स हैं, और बिट वाइज के ऊपर भी सेपरेट वीडियो मेरे पास बनी हुई है, ठीक है। तो मैंने कहा बिट वाइज नॉट python के प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगा, और इसके अंदर कुछ चीजें आपको स्पेसिफाई करनी पड़ेंगी। इसके अंदर भी आपको पैरामीटर्स देने पड़ेंगे कि भैया किसको कन्वर्ट करना है, किसको इन्वर्ट करना है। जो हमने ग्रे बनाया है उसको हमें इन्वर्ट करना है, तो वो आप यहाँ पे इसको आर्ग्यूमेंट पास करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपने कुछ और नाम दिया है तो एज इट इज आप यहाँ रखोगे। तो मैंने इसको ये स्पेसिफाई किया, ग्रे फिल्टर को इन्वर्ट कर दे। अब इन्वर्ट हो चुका है मेरे पास। अब इसके अंदर क्या करना है, हमें ब्लर को ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे स्पेसिफाई करता हूँ ब्लर, मैंने कहा C V two and C V two के बाद मैंने कहा कौन सा, अब यहाँ पे हमें ब्लर कौन सा ऐड करना है। अगर आपने फोटोशॉप चलाया हो तो आपके पास मोशन ब्लर है, गॉसियन ब्लर है, बहुत सारे हैं। तो यहाँ पे मैं उनमें से एक यूज कर रहा हूँ, तो मैंने कहा गॉसियन ब्लर, ठीक है। अब स्पेलिंग जो कैपिटल है कैपिटल रखें, जो स्मॉल है स्मॉल रखें, बहुत ध्यान से देखें इस चीज को। अब इसको भी कुछ पैरामीटर चाहिए होंगे, किसको ब्लर करना है, ये जो मैंने इन्वर्ट किया है इसे ही ब्लर करना है, ठीक है। इसके बाद आएगा आपका कॉमा। अब ब्लर में आपको वैल्यूज पास करनी पड़ेंगी, कितने लेवल का ब्लर करना है, तो मैं कहता हूं 21 माइनस कॉमा 21। इस वैल्यूज को आप कम ज्यादा करके देख लेना अपने अकॉर्डिंग, जो आपको सूटेबल लगता है कि हाँ ये रियलिस्टिक लग रहा है। मैंने एक बार चला के देखा है, दैट्स वाई मैं ये वैल्यू को दे रहा हूँ। तो मैंने इसको कहा गॉसियन ब्लर करना है मेरे को इन्वर्टेड वाले को, ठीक है। ये कहने के बाद मैं यहाँ पे आता हूँ नीचे और फाइनल करना है मुझे यहाँ पे। अब ये जो ब्लर हुआ है उसको इन्वर्टेड के साथ भी मिक्स करना है, ठीक है। अब इन दोनों को आपस में जोड़ना है।
तो यहाँ पे मैं आ गया और यहाँ पे मैंने कहा एक वेरिएबल बना लेते हैं इन्वर्टेड, आप जो मर्जी नाम से बनाएं फर्क नहीं पड़ता वेरिएबल। और यहाँ पे मैंने कहा ब्लर इक्वल्स टू, वही कैसे होगा, मैंने कहा C V two dot bitwise, तो मैंने कहा bitwise C V two dot bitwise not. अब इसको कुछ चीज़ें चाहिए होंगी, ये जो हमने ऊपर कन्वर्ट कर लिया है ऑलरेडी, इस इन्वर्ट को हमने यहाँ मिक्स कर लिया हुआ है, ठीक है, और ये ग्रे फिल्टर इसके अंदर ऑलरेडी मौजूद है, तो हम डायरेक्ट ब्लर को देंगे तो बात बन जाएगी, क्योंकि उस ब्लर के अंदर ऊपर के सारे मिक्सचर्स ऑलरेडी आ चुके हैं। तो मैंने कहा इसको करना है। अब सारा कुछ रेडी है हमारा, बस हमें क्या करना है इसको अब फाइनली इसको स्केचिंग में कन्वर्ट करना है, sketch फिल्टर इसको प्रोवाइड करना है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ sketch अंडरस्कोर फिल्टर, ये एक वेरिएबल है, कुछ भी नाम दे देना, इसका फर्क नहीं पड़ता। मैंने कहा सी we to dot, अब इसमें कुछ चीज़ें मुझे यहाँ पे ध्यान देनी पड़ेंगी। मैंने कहा डिवाइड, ठीक है, उसके अंदर के मॉड्यूल से स्पेलिंग चेंज ना करे, कुछ पैरामीटर्स पास करने पड़ेंगे। क्या क्या पैरामीटर्स हैं वो, मैंने कहा जो हमारा ग्रे फिल्टर है वो, कॉमा जो हमारा इन्वर्टेड ब्लर है वो, कॉमा जो हमारा इन दोनों का मिक्सचर रहेगा, ठीक है। देखो ग्रे फिल्टर इनिशियल स्टेज पे आई थी हमारे पास कि ग्रे ऐड करना है, उसके बाद इन्वर्टेड के अंदर वो सारी क्वालिटीज आ गई। मैंने कहा इन दोनों को मिक्सचर प्रोवाइड करना है और इसका एक स्केल होगा, मतलब ग्रे जो स्केचिंग का स्केल होगा कितना रहेगा, क्या वैल्यूज रहेंगे। तो यहाँ पे आकर के आपको लिखना है scale, S C A L E, scale equals to, और एक वैल्यू प्रोवाइड करनी है। Let us से 256.0। वैल्यूज आप कम ज्यादा करके देख लेना, फर्क नहीं पड़ता, बस आप देख लेना जिसके ऊपर आपको रियलिस्टिक सा फील हो आपको वो वैल्यू रखना है। तो ओवरऑल आपका जो कोड है वो ये बना, ठीक है। मैं वापस इसको जूम कर रहा हूँ और मैं न्यू लाइन पे आ रहा हूँ, ठीक है। इसके आगे का मैंने आपको दिखा दिया है, कोड ये है। मैं न्यू लाइन पे आ गया और मुझे इसको अब जो इमेज को मैंने रीड किया था अब उस इमेज को मुझे राइट करना है, ठीक है। और उस इमेज को राइट कैसे करेंगे हम लोग, तो उसके लिए आपको लिखना है C V two dot I M W R I T E कि भैया उस इमेज को आप जरा राइट करो। कैसे होगा ये, मैं यहाँ पे आ गया और यहाँ पे आकर के आपको प्रोवाइड करना है कि किस नाम से वो इमेज आपकी सेव होने वाली है। तो मैंने कहा O U T P U T output dot P N G. ध्यान दे पी एन जी फाइल ही आप बनाएं, वरना आपको एरर देखने को मिलेगा। और NumPy ये सारा कुछ करने से पहले इंस्टॉल कर ले अगर कुछ एरर मिलता है तो, वरना जरूरी नहीं है। NumPy की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लेक्चर का लिंक मिल जाएगा। अब यहां पे आकर के क्या कहता हूं, क्या करना है मुझे, किस चीज की आउटपुट देनी है, ये जो स्केचिंग फिल्टर बना करके रेडी कर रहे हो उसकी आउटपुट जरा मुझे दो। तो यहाँ पे आपका कॉमा आएगा एंड इसको आप पेस्ट कर दोगे। ये क्या करके मैं सेव करता हूँ, फाइल में जाता हूँ और टर्मिनल में जा करके न्यू टर्मिनल, और यहाँ पे आकर के जरा इसको हम रन करके देखते हैं। तो मैंने स्पेसिफाई किया python फाइल का नाम है कन्वर्टेड डॉट पी वाई और एंटर प्रेस किया। वेट करते हैं कुछ सेकंड के लिए। अब ये हमें एक एरर जनरेट करके दे रहा है, बहुत खतरनाक सा एरर दे रहा है। ऑलराइट, सो मैं जो यहाँ पे चेक कर पा रहा हूँ, मैंने लिखा हुआ है वन डॉट जे पी जी, जो मेरी फाइल है, जरा हम उसको जा करके देखें। सो वन डॉट, ये पी एन जी फाइल है। ऑलराइट, सो यहाँ पे आकर के मैं स्पेसिफाई कर रहा हूँ इसको पी एन जी, मैंने इसको सेव किया और ये कचरा हो चुका है, तो इसको मैं एक बार रिफ्रेश, अ, क्लियर कर रहा हूँ। अब अगर रन करके देखें तो होप सो इस बार चले, अगर कोई एरर ना हो तो। यहाँ पे आकर के अगर मैं फोल्डर में देखूँ तो मेरे पास आउटपुट नाम से एक फाइल रेडी हो चुकी है। तो ये मेरा रियल वाला इमेज था और ये उसकी स्केचिंग वाली आउटपुट है। ठीक है, हम दूसरे फाइलों को भी करेंगे और इसके इंडिविजुअल स्टेप को भी देखते हैं जरा। अब एक काम करता हूं, मैं एक और फाइल को करता हूं, लेट्स से इस वाले को हम कर लेते हैं। और ये क्या टाइप है इसकी, अगर हम चेक करें तो ये भी एक पीएनजी फाइल है। तो मैं कहता हूँ टू, और किस नाम से सेव होगा, आउटपुट वन, क्योंकि अगर मैं आउटपुट छोड़ दूंगा तो पिछली वाली फाइल हमारी ओवरराइट होकर के गायब हो जाएगी। ऑल राइट, सो ये एरर दे रहा है। अब इस बार क्या एरर है हम वो देख लेते हैं। आ, यहाँ पे आकर के इसका नाम है थ्री, ओके सो यहाँ पे आकर के मैं इसका नाम दे रहा हूँ थ्री, एंड इस फाइल को दोबारा से रन करते हैं, अपने फोल्डर में आते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास वो फाइल बन चुकी है। परफेक्ट। अब जरा इसके डिटेल्स को समझते हैं कि इंडिविजुअल लेयर्स इसके कैसे काम करते हैं, वो समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। सो मैं यहाँ से इसको डिलीट कर रहा हूँ और इस वाले को भी डिलीट कर रहा हूँ और मैं आपको इस वाले को बना करके दिखाता हूँ, या चलो इसी को बना करके देखते हैं, देखना आप कैसे ये रियलिस्टिक से आपको फील कराएगा। तो मैं यहाँ पे जूम कम कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं आ गया। जो चीज़ें मैंने आपको बताई है मैं वही स्पेसिफाई कर रहा हूँ, मैं पहले क्लियर कर रहा हूँ। और ये हमारा एक आउटपुट जनरेट करके दे रहा है, ठीक है, sketch फिल्टर लेकर के आ रहा है और ये हमारा एक आउटपुट ला करके दे रहा है। मैं यहाँ पे क्या कहता हूँ, मैंने कहा सबसे पहले तो भैया ग्रे फिल्टर लगा, तो बाकी लाइनों को मैं यहाँ से कट कर रहा हूँ और यहाँ पे आकर के मैं कहता हूँ पहले जी आर ई वाई, पहले स्टेप पे मैंने आपको कहा कि ये ग्रे बनता है, जो मैंने आपको फोटोग्राफ चेक कराई थी यहाँ पे, तो मैंने आपको दिखाया था चार अलग-अलग स्टेप है हमारे पास, ग्रे बनेगा, इन्वर्ट होगा, ब्लर होगा, आउटपुट आएगी। तो वही चीज़ें ज़रा हम देखते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आ गया और मैं अपने फोल्डर में आता हूँ और उसको चेक करते हैं हम लोग। इसको मैंने सेव किया और इस फाइल को ज़रा मैं रन करता हूँ। यहाँ पे आता हूँ मैं अपने फोल्डर में, तो आप नोटिस करोगे एक ग्रे चीज़ आपके सामने बन करके रेडी है, ठीक है। अब मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ, वापस कंट्रोल जेड करते हैं हम सारे कोड को। अब हमें चाहिए साथ में क्या, इन्वर्ट भी हो जाए, ठीक है। तो इन्वर्शन के लिए मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको कट कर लेता हूँ और इस जगह पे आकर के मैं लिख देता हूँ I N V E R T की इन्वर्ट का मुझे आउटपुट दे दे और इसका नाम रहेगा हमारा आउटपुट टू। यहाँ पे आकर के मेरे फाइल को रन करता हूँ और अपने फोल्डर में आता है तो आप नोटिस करोगे वो इन्वर्ट हो चुका है, ठीक है, इसकी हेल्प से। नेक्स्ट स्टेप जो मैंने आपको बताया आप जरा उसको अप्लाई करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल जेड कर रहा हूँ। अब मैं कहता हूँ कि भाई जरा ब्लर भी ऐड कर दे। यहाँ से मैं कट कर लेता हूँ और अपने ब्लर को बी एल You are. मैंने कहा इसको जरा प्रिंट करके बता, और जो इसका नाम होगा वो रहेगा आउटपुट थ्री। सेव, यहाँ पे आए, एंटर। फोल्डर में आऊँगा तो आप नोटिस करोगे एक फाइल आई है और वो थोड़ा सा ना धुंधला होगा, ब्लर जिसे हम कहते हैं, धुंधला। ये आप नोटिस कर सकते हो यहाँ पे, देखो धुंधला सा है, ये हार्ड है, ये धुंधला सा है, ठीक है। ये हमारा बन करके रेडी हो जाएगा। कंट्रोल जेड कर रहा हूँ मैं इसको वापस और अगले स्टेप पे बढ़ते हैं हम यहाँ पे। इसके बाद क्या करना है, हमें इन्वर्टेड ब्लर करना है, ठीक है। और उसके बाद हमारा ओवरऑल सारा प्रोजेक्ट रेडी हो जाता है। तो ये एक चीज़ है जो मैंने आपको बताया, पूरा ओवरऑल इसका प्रोसेस कुछ इस तरीके से काम करता है। बहुत छोटी सी चीज़ थी, आप इसको ज़रूर अप्लाई करें एंड मेरे Telegram चैनल को भी ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.